आईए हम दाउद का इतिहास देखते हुए, जिसको परमेशुर ने मेरे मन के अनुकुल पुरुष के रूप में संधर्भित किया, परमेशुर का वचन साजा करें। युदु में दाउद ने हमेशा जीता, उसकी जीत का मुख्य कारण यो था, कि उसने हमेशा परमेशुर की सेवा की, और उन्हें अपनी सेना का प्रधानमाना और खुद को महज परमेशुर की इच्छा को पुरा करने वाला व्यक्ति समझा। दाउद ने अपनी योजना बनाने के बदले हमेशा परमेशुर से पूछा कि युद में सेना की अगवाई कैसे की जाएं। आईए हम इसे दो शमुएल अध्धाई दो देखें। अध्धाई दो आयत एक। इसके बाद दाउद ने यहोवा से पूछा क्या में यहोदा प्रदेश के किसी नगर में जाओ। यहोवा ने उससे कहा हाँ जा। दाउद ने फिर पूछा किस नगर में जाओ। उसने कहा हेब्रोन में। दाउद ने हमेशा परमेशुर से सलहाली। इसलिए वो सेना की सेनापती अर्थात पर मेशुर का निर्धेश पासका। तब दाउद इज्रेली अहिनोम और करमेली नाबाल की स्त्री अभिगेल नामक अपनी दोनों पत्नियों समेट वहा गया। आईए हम आयत साथ पर जाएं। अभियाब बांधो और पुरुशार्थ करो क्यूंकि तुम्हारा प्रभु शाउल मर गया है। और यहुदा के घराने ने अपने उपर राजा होने को मेरा अभिशे किया है। इस खशन से दाउद इस्राइल के राजा के रूप में लडाई करने निकला। जब आप अध्याय तीन आयत एक देखते हैं तो इसमें लिखा है। शाउल के घराने और दाउद के घराने के मध्य बहुत दिन तत लडाई होती रही। परन्तु दाउद प्रभल होता गया और शाउल का घराना निर्बल परता गया। अब आईए हम दो शमुएल अध्याय पाच आयट दस देखें। यो केताय और दाउद की क्या होती गई। बड़ाई अधिक होती गई। और सेनाव का परमेश्वर यहवा उसके संग रहता था। यहुशु के कनान पर विजे प्राप्त करने के बाद भी सियोन लंबे समय तक अज़े रहा। लेकिन दाउद उस पर कब जा कर सका। दाउद ने परमेश्वर को सेना काच सेना पतिमाना और उसने सोयम भी वही किया जो परमेश्वर चाहते थे कि वो करें। परमेश्वर मुझे क्या करना चाहिए। चुकि मैं आपका प्रतिनीधी ही हूँ, जो आपकी इच्छा को आपके लोगों तक पहुचाता है। चुकि परमेश्वर उसे निर्देश दिया करता था कि लडाई कैसे जीते। इसलिए वो हर लडाई जीत सका। है न, दाउद का जीवन लडाईयों से भरा था। आईये हम दो शमुएल अध्धाए आठ आयत एक पर जाएं। इसके बाद दाउद ने पलिष्टियों को जीतकर अपने अधिन कर लिया। और दाउद ने पलिष्टियों की राजधानी की प्रभूता उनके हाथ से छीन ली। फिर उसने मुआबियों को भी जीता और इनको भूमी पर लिटा कर डोरी से मापा। तब दो डोरी से लोगों को मापकर घाद किया। और डोरी भरके लोगों को जीवी छोड़ दिया। तब मुआबि दाउद के अधिन होकर भेट ले आने लगे। फिर जब सोबा का राजा रहुप का पुत्र हददेजेर महानत के पास अपना राज्य फिर जोंकितो करने को जा रहा था। तब दाउद ने उसको जीत लिया। और दाउद ने उससे 1777 और 20,000 पाईदे छिन लिये। और सब रथवाले घोडों के घुटनों के पीछे की नस्कटवाई, परन्तु 100 रद के लिए घोडे बचा रखे। जब दमशिक के अरामी सोबा के राजा हदेरेजेर की साहता करने को आए, तब दाउद ने अरामियों में से 22,000 पुरूस मारे। तब दाउद ने दमशिक के अराम में सिपाहियों की चोक्या बैठाई, इस प्रकार अरामी दाउद के अधिन होकर भेटले आने लगे। और जहाँ जहाँ डाउद जाता था, वहाँ वहाँ यहोवाउस को क्या करता था, जैवंध करता था। उसके जहाँ कही जाने पर जैवंध होने का कारण परमेशवर पर का उसका विश्वास था। परमेशवर मेरा गड़ हैं, परमेश地方 मेरी ढाल हैं। भजन सनहिता की पुस्तक में दाउद ने हमेसा कहा क्यूंकि परमेश रहमेशा हमारे साथ है। पर मेशुर ने हमें उनके हाथों से बचाया जब दाउद लोन वाली तराई में 18,000 अरामियों को मार के लोटाया तब उसका बड़ा नाम हो गया फिर उसने एदों में सिपाहियों की चोकिया बेठाई और सब एदों में दाउद के अधिन हो गए दाउद जहाँ जहाँ जाता था वहाँ वहाँ यहवा उसको जैवंद करता था दाउद ने मौाब पर आक्रमन किया और तमशिक के अरामी और सोबा की राजा को पराजित किया आयत 6 में दाउद जहाँ जहाँ जाता था वहाँ वहाँ परमेशोर ने उसके लिए क्या किया यो कहा गया है परमेशोर दाउद को जईवन्द करता था बाइबल में कई यूद और लडाया दिखाई दिती है लेकिन सवाल यो है कि आज हम उनसे क्या सीख सकते हैं क्या ये सारे अभिलेग हमें यो नहीं सिखा रहें कि इस यूग की आत्मिक लडाई में हमें परमेशोर को हमेशा अपनी सेनाव का सेनापती मानना चाहिए जब हम परमेशोर के प्रतिनीध्यों के रूप में उन सारी शिक्षाव का पालन करते हुए आगे बढ़ेंगे जो हमें दी गई है तो हमारी लडाई का परिणाम क्या होगा? हम विजय होंगे आपका बहुत बहुत धनेवाद